हेलो दूस्तों स्वागत है एक नए ब्लॉग में और आज है हमारा धम्माम में तीसरा दिन और सुबह के बज़ रहें अच्छे पंजाबी गानों से खुद को जगाते हुए और अपनी सोई सोई आखों से रास्तों के नजारों का अनंद लेते हुए हम निकल जाते हैं अलजुबैल को क्योंकि सौधी अरेविया में जो सबसे क्लीन बीच माने जाता है वो अलजुवैल के बीच माने जाते हैं और धम्माम ट्रिप पे आना और अलजुवैल न घूमना मतलब थोड़ा सा मजा किरकीरा सा लगता है तो आज के ब्लॉग में हम कवर करेंगे अलजुवैल का अलफनातीर बीच और साम को वापस आके धम्मा में हम चलेंगे किंग अब्दुला पार्क फायर वर्क शो देखने तो लगभाग एक घंटे पंदरे मिनट के सपर के बाद फायरली हम लोग अलजुवैल पहुच गए और अलजुवैल में इंटर करते ही हमें एकदम ग्रीनरी सा दिखाई देता है बीच के साइट से हम लोग ने लजारों का अनंद लिया बीच काफी क्लीन है और वहां पर काफी मचली है भी ती अब हम लोग जा रहें किसी पब्लिक बीच पे जहांपे हम लोग नहाएंगे और इंजुआय करेंगे यहां पर एक प्राइवेट बीच है जिसका नाब है बनाना बीच तो अलपनातीर बीच पे इन्होंने काफी कस्टमाइज बीच रखे हैं कुछ पब्लिक बीच है और कुछ प्राइवेट बीच पर जाने के लिए इंटरी फी देनी होती है और वहां से आप स्विमिंग सूट ड्रिंग्स स्नैक्स खरीद सकते हैं अभी हम लोग बनाना बीच के जश्ट बगल वाली बीच पे हैं यहां पर अलड़ी कुछ लोग बात कर रहे हैं तो हम भी चलते हैं और लेते हैं आनंद नहाने का जाने का! तो लबहा डेड़ घंटे नहाने के बाद हम लोग फैनली आ गये हैं बाहर अब धूब भी कापी हो गया था और तबियत खराब नहों जया इसके डर से अब यहां पर साधी पानी से नहा के पूरा नमक छुड़ाएंगे सरीड़ा उसके बाद चलेंगे नास्ता करने तो जु तो अभी साम को हम लोग आगे हैं अपना टाइम स्पेंड करने दमाम के किंग अब्दुला पार्क में और सवुदी गवर्मेंट के अफिसल वेब साइट पे यहां पे लिखा था कि आज फायर वर्क भी होगा नेशनल डे के उपलप्छ पे तो देखते हैं फायर वर्क होत आनी पसीना पसीना सा आ जा रहा है कि रात के नौ बजे फायर वर्क सो होगा इस चक्कर में हम लोग पार का प्लान रात में किये थें नहीं तो दिन में आते तो समुद्र के नजारों का भी आनन्द लेने को मिलता तो इस पार्क का कुछ ऐसा दिखता है नजारा और अभी तोड़ा पसीने से भिल चुके है हलाकि वो कहीं पे भी जाए वो पसीना होगा ही तो तहलते तहलते फाइनली हम लोग आ गहे हैं समुद्र के किनारे तो कुछ ऐसा दिखता है यहां से समुद्र का नजारा और यहां पे बच्चों को खेलने के लिए भी काफी बड़े एरिया में प्लेजोन ग्राउंड बनाया गया है प्राथ के नौ गज गये हैं अब चलते हैं ऐसी जगह जहां से फाइर वर्क स्रो का अच्छा आनंद लिया जा सके हुआ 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 है हुआ हुआ है है हुआ है है तो हमारे साथ आप लोग भी लेजिये फाइर वक्ष शो का आनन्द आज के ब्लॉग में इतना ही और जल्दी मिलेंगा आपसे एक नए ब्लॉग में तक तक के लिए दीजिए इजाज़त नमस्ताइब प्लॉग में उल्दी और उड़ाईब